इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे selection sort की, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत ही सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड एल्गोरिदम है। और अगर आप लोग मुझसे डिसएग्री करते हो इस बात पे, तो इस वीडियो के बाद I can guarantee कि आप लोग भी मेरे साथ एग्री करोगे कि ये कितना सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड एल्गोरिदम है। इस वीडियो में हम लोग selection sort को c language में कोड कर रहे होंगे। तो मैं जल्दी से यहाँ पर फाइल बना लेता हूँ जिसका नाम मैं रखूँगा fifty five underscore selection sort dot C, और यहाँ पर जल्दी से बॉयलर प्लेट कोड डाल देता हूँ। बॉयलर प्लेट कोड डालने के बाद मैं यहाँ पर एक फंक्शन लिखूंगा जो कि मुझे selection sort करने में मदद करेगा। तो मैं यहाँ पर selection sort लिख देता हूँ। ये एक इंटीजर पॉइंटर लेगा और मैं ऐसा एरे को एडिट करने के लिए ले रहा हूँ। उसी के साथ साथ ये यहाँ पर साइज ऑफ एरे लेगा, जिसकी जगह पर मैं इंट एन लिख रहा हूँ। यहाँ पर मैं जल्दी से एक एरे बना लेता हूँ और मैं यहाँ पर लिखूंगा int capital A is equal to, और यहाँ पर मैं एरे में कुछ एलिमेंट्स डाल देता हूँ। और जब मैं इन एलिमेंट्स को डालूंगा तो मैं चाहूँगा कि at the end of the selection sort run मेरा ये सॉर्ट होकर मुझे मिले, और उसके लिए मुझे एक प्रिंट एरे फंक्शन का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो कि मैं अपने पिछले वीडियो में से बहुत ही बेशर्मी के साथ कॉपी करूंगा। इसको मैं कॉपी करके सेव कर दूंगा यहाँ पर पेस्ट करने के बाद प्रोग्राम को, और मैं यहाँ पर selection sort लिखने के बाद कहूँगा कि भाई जी selection sort को, अ, रन करो, और रन करने के बाद और उससे पहले मुझे इस एरे को प्रिंट करके दो। ठीक है, n is equal to कितना है यहाँ पर, तो मैं लिखूंगा यहाँ पर int n is equal to five, क्योंकि ये हमारा साइज ऑफ एरे है। इसके बाद मैं यहाँ पर प्रिंट एरे लिखूंगा फिर से, और मैं वापस से एरे को प्रिंट करूंगा, और selection sort के अंदर मैं यहाँ पर सिर्फ लिखूंगा print F percentage, percentage D नहीं, सिर्फ इतना ही लिखूंगा। मैं लिखूंगा, अ, रनिंग selection sort, ठीक है। और ये करने के बाद मैं एक बैक स्लैश एन भी लगा दूंगा। मैं अपने इस फंक्शन को कंप्लीट करने के बाद एक्सपेक्ट करूंगा कि ये जो selection sort ए मैं रन कर रहा हूँ, इसको एन भी देना पड़ेगा, ये मुझे इस एरे को सॉर्ट करके दे दे। यानी कि जब मैं प्रिंट एरे रन कर रहा हूँ तो सबसे पहले तो एरे जो मेरा है input array as it is run हो जाए, और उसके बाद मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि ये selection sort जो है इसको सॉर्ट कर दे। अगर मैं इस एरे के सॉर्टेड वर्जन की बात करूं, मैं इसको ज़रा बारह बना लेता हूं यहाँ पर, इसको अगर मैं बारह बनाऊं, इस एरे के सॉर्टेड वर्जन की बात करूं तो दो सबसे पहले आएगा, फिर तीन, फिर पाँच, फिर बारह और फिर तेरह। It's that simple. But selection sort इस एरे पर किस तरह से काम करेगा ये हम लोग देखेंगे। अभी मैं इसको रन करूंगा तो मुझे ये एरे दो बार प्रिंट होके मिलेगा, क्योंकि मैं selection sort के अंदर कुछ कर नहीं रहा हूं। और आप देखो selection sort रन करने से पहले तीन, पाँच, दो, तेरह, बारह, और उसके बाद ये, क्योंकि मैंने अभी selection sort फंक्शन को कंप्लीट करा ही नहीं है। So let me complete this selection sort function, और आप लोग देखोगे कि इसको सॉर्टिंग कैसे हम फट फटाफट करते हैं।
अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि selection sort में कितने पासेस लगते हैं तो आप लोगों का जवाब होगा n minus one passes लगते हैं। तो यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या कि n minus one times एक फॉर लूप चलाएंगे। तो मैं यहाँ पर एक फॉर लूप चलाऊंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा int i is equal to zero and i is less than n minus one, यानी कि n minus one times मेरा ये फॉर लूप चलेगा। सबसे पहले मैं आई की वैल्यू को ज़ीरो लूँगा, फिर आई की वैल्यू को वन लूँगा, फिर टू लूँगा, फिर थर्ड, फिर थ्री लूँगा। इनफैक्ट मैं इंडेक्स की बात कर रहा हूँ, इसकी इंडेक्स ज़ीरो है, इसकी इंडेक्स वन है, इसकी इंडेक्स टू है, इसकी इंडेक्स थ्री है और इसकी इंडेक्स फोर है। तो ज़ीरो टू फोर इसकी इंडेक्स जा रही है। तो अगर मैं इस एरे को यहाँ पर लिख लूँ, मैं इस एरे को यहाँ पर इसलिए लिखूंगा क्योंकि मैं चाहूँगा कि आप लोगों को selection sort किस तरह से ऑपरेट कर रहा है ये दिखा सकूँ, ठीक है। मैंने इसको इस तरह से लिख दिया और मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इसको ज़ीरो थ्री ज़ीरो फाइव ऐसे लिख लूँगा ताकि मैं इसके ऊपर जो इंडेक्स लिखूँ वो आप लोगों को दिखती रहे इस तरह से। तो मैं यहाँ पर zero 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 one zero two zero three और ज़ीरो फोर इसकी इंडेक्स को इस तरह से लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो मेरा जब फर्स्ट पास स्टार्ट होगा, मैं अगर यहाँ पर अपना फर्स्ट पास स्टार्ट करूँ तो क्या होगा कि जो ज़ीरो थ्री है वो कंपेयर होगा फाइव से, टू से, थर्टीन और ट्वेल्व से, और यहाँ पर इस पूरे एरे में जो छोटे से छोटा एलिमेंट होगा वो मैं यहाँ पर ले आऊँगा और ये थ्री को मैं वहाँ रख दूंगा जहाँ पर वो छोटे से छोटा एलिमेंट है। वो छोटे से छोटा एलिमेंट क्या है? वो टू है। इस एरे में सबसे छोटा एलिमेंट टू है, ठीक है, अगर मैं इस एरे की बात करूं तो। तो फर्स्ट पास के बाद यहाँ पर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ आफ्टर फर्स्ट पास, इस एरे में एक पास लिखूंगा मैं, मैं यहाँ पर लिख दूंगा इनपुट एरे, ठीक है, और इस लाइन को ऊपर ले जाता हूँ, ये इनपुट एरे है हमारा। आफ्टर फर्स्ट पास क्या हो रहा है देखो, ज़ीरो टू, इनफैक्ट मैं इसको इस तरह से कॉपी करूंगा और यहाँ पर पेस्ट करूंगा ताकि आप लोग ये जो इंडेक्स है इसको भी देख पाओ। इनफैक्ट इस इंडेक्स को भी कॉपी कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है। सो अभी आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है कि जो थ्री और टू है उसको मैंने अभी अभी इंटरचेंज कर दिया। तो फर्स्ट पास के बाद क्या होगा, थ्री और टू इंटरचेंज हो जाएंगे। लेकिन किस तरह से ये प्रक्रिया होगी, तो अब यहाँ पर देखो कि मैं इस प्रक्रिया को कैसे पूरा करूंगा। मैं इस फॉर लूप के अंदर एक इंटीजर बनाऊंगा और मैं लिखूंगा उस इंटीजर को इंडेक्स ऑफ मिन, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इंट इंडेक्स ऑफ मिन रख देता हूँ और सिर्फ अभी मैं इसको इंटीजर बनाता हूँ और मैं कहूँगा कि वो इंडेक्स ऑफ मिन क्या है, वो index of min is equal to I है, ठीक है। ऐसा मैंने क्यों माना, मैंने कह दिया कि जो इंडेक्स ऑफ मिन है वो मेरी ज़ीरो है, यानी कि यही मेरा मिनिमम एलिमेंट है। अब मैं क्या करूंगा, एक लूप चलाऊंगा और इस एलिमेंट को कंपेयर करता रहूंगा आने वाले एलिमेंट से, और अगर मुझे इससे छोटा कोई एलिमेंट दिख जाता है तो मैं अपनी इस इंडेक्स ऑफ मिन को अपडेट करके वो वाली इंडेक्स बना दूंगा जहां पर मुझे सबसे छोटा एलिमेंट मिल रहा है। ऐसा मैं लूप के अंदर करूंगा। तो मुझे कहाँ तक जाना पड़ेगा, मुझे स्टार्ट करना पड़ेगा int j is equal to I plus one तक। आई प्लस वन मैंने क्यों लिखा, क्योंकि देखो जब मैं यहाँ पर i is equal to zero के लिए इसको रन कर रहा हूँ तो मैं i is equal to zero वाले एलिमेंट को किन एलिमेंट से कंपेयर करूँगा, ये है मेरा I is equal to zero element. मैं इसको इन सारे एलिमेंट से कंपेयर करूंगा, तो मैं आई प्लस वन से स्टार्ट करूंगा और जाऊंगा all the way till N तक, ठीक है, एन माइनस वन तक, मतलब मैं जे लेस देन एन लिखूंगा तो ये एन माइनस वन तक जाएगा, तो आई प्लस वन से लेके एन माइनस वन तक जाएगा, ठीक है। सो मैं इसके अंदर अपना कंपैरिजन का कोड लिखूंगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा कि अगर ए जे यानी कि वो एलिमेंट जिससे मैं इस एलिमेंट को कंपेयर कर रहा हूँ, यानी कि जिससे मैं थ्री को कंपेयर कर रहा हूँ, इस केस में फाइव, अगर ए जे छोटा होता है किससे, ए इंडेक्स ऑफ मिन से, अगर ये छोटा होता है ए इंडेक्स ऑफ मिन से, तब क्या होगा, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब इंडेक्स ऑफ मिन को अपडेट होने की ज़रूरत है। इसका मतलब ये हुआ कि अब इंडेक्स ऑफ मिन जे है। मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या किया मैंने। मैं क्या कर रहा हूँ कि थ्री को कंपेयर कर रहा हूँ इन सारे एलिमेंट से एक एक करके, और इनमें से कोई भी एलिमेंट अगर मुझे थ्री से छोटा मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पर मिल गया मुझे थ्री से छोटा, मैं इसको इंडेक्स ऑफ मिन बना दूंगा। अब इंडेक्स ऑफ मिन टू है, अब इंडेक्स ऑफ मिन टू है और हम क्या कर रहे हैं, इंडेक्स ऑफ मिन से कंपेयर करेंगे आने वाले एलिमेंट्स को। अगर मुझे एक और छोटा एलिमेंट मिल गया तो मैं उसको इंडेक्स ऑफ मिन बना दूंगा। इस काम को करके मैं ये इंश्योर करूंगा कि मुझे इस एरे में मिनिमम एलिमेंट मिल रहा है, मिनिमम एलिमेंट मिल रहा है, ठीक है। अब क्या होगा, इंडेक्स ऑफ मिन में क्या होगा, आई से स्टार्ट करते हुए, ये इंपॉर्टेंट है, आई से स्टार्ट करते हुए पूरे एरे तक, यानी कि आई से स्टार्ट करके एन माइनस वन इंडेक्स तक मुझे जो भी सबसे छोटा एलिमेंट है वो मिल गया। उसको मैं उठा के कहाँ से रिप्लेस करूँगा, उसको किस चीज़ से स्वैप करूँगा, मैं मैं उसको स्वैप करूँगा, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि एक स्वैप नाम का फंक्शन ही लिख देता हूँ। मैं उसको स्वैप करूँगा किससे, मैं उसको स्वैप करूँगा ए आई से। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा कि ए आई, इस तरह से ए आई को स्वैप कर दो किससे, ए आई को स्वैप कर दो। इनफैक्ट स्वैप फंक्शन मैं नहीं लिख रहा हूँ, it's actually a good idea to write swap function, मैं डायरेक्टली भी यहाँ पे लिख सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा कि temp is equal to A I, और मैं लिखूँगा A I is equal to A index of min, A index of min और A index of min, index of min is equal to temp. और ये सॉर्टिंग सॉरी स्वैपिंग का कोड है, ठीक है। मैं यहाँ पर इंट एक टेम्प भी बना लेता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर एक टेम्प भी बना लिया है, और आप लोग देखो यहाँ पर कि ये मैं क्या कर रहा हूँ, ए आई और ए इंडेक्स ऑफ मिन को स्वैप कर रहा हूँ। Swap A I and A index of min, यानी कि अगर मुझे इस एरे के बाद यहाँ से लेके यहाँ तक कोई मिनिमम एलिमेंट जो भी मिलता है, जो भी मिनिमम एलिमेंट है वो मुझे मिलता है, तो मैं उसको स्वैप कर दूंगा इससे, थ्री को रख दूंगा टू की जगह पर और टू को ले आऊँगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये मेरा मिनिमम एलिमेंट मिला मुझे, इसलिए मैंने क्या किया, मैं टू को यहाँ ले आया, थ्री को यहाँ पर ले आया। अब मेरा ये जो टू था मिनिमम एलिमेंट यहाँ पर आ चुका है। अब मेरे आई की वैल्यू वन, अब मेरे आई की वैल्यू वन है और मुझे सेम काम इस एरे के लिए करना है, ठीक है, सेम काम मुझे इस एरे के लिए करना है, यानी कि पाँच से छोटा कुछ भी होगा वो यहाँ से रिप्लेस हो जाएगा। तो इस पूरे एरे में सबसे छोटा थ्री मिलेगा मुझे, तो इसलिए मैं थ्री को यहाँ पर ले आऊँगा। और मैं इनफैक्ट एक काम कर देता हूँ, यहाँ पर कंट्रोल डी दबाकर आफ्टर सेकेंड पास यहाँ पर लिख देता हूँ कि जो पाँच और तीन है वो रिप्लेस हो जाएंगे एक दूसरे से, पाँच यहाँ पर आ जाएगा। और सिमिलरली क्या होगा, after third pass, third pass में क्या होगा, थर्ड पास में मेरे पास देखो फर्स्ट पास में मेरे पास कहाँ तक एलिमेंट सॉर्ट हो गए। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ कि एक ना पाइप यहाँ पर लगा देता हूँ। पाइप का क्या मतलब है, पाइप का मतलब कुछ ऐसा है कि अभी मेरा सिर्फ यहाँ तक के एलिमेंट सॉर्टेड थे और यहाँ पर एक एक स्पेस भी देना पड़ेगा हमको, ठीक है, और यहाँ पर एक एक स्पेस भी दे देते हैं, कोई बात नहीं। और यहाँ पर हम लगाएंगे पाइप, ठीक है, कहाँ लगाएंगे पाइप, इसमें हम पाइप को यहाँ पर लगाएंगे कि भाई यहाँ तक के एलिमेंट सॉर्ट हो चुके हैं। पाइप का मतलब है यहाँ तक के एलिमेंट सॉर्ट हो चुके हैं, तो यहाँ पर पाइप लगा दिया, ठीक है। और यहाँ पर एक स्पेस दे देता हूँ और यहाँ से स्पेस हटा लेता हूँ, एक मिनट, हाँ अभी ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक पाइप लगा दिया, ठीक है। फिर अगेन मैं यहाँ पर एक पाइप लगा दूंगा। मैं पाइप लगाने का मतलब यह है कि यहाँ तक के एलिमेंट सॉर्टेड है, यहाँ पर लगाना होगा पाइप मुझे। और मैं एक काम करता हूँ, यहाँ की स्पेस हटा के ऐसे पाइप लगा देता हूँ, मतलब आप समझ गए बेसिकली क्या चल रहा है। और यहाँ पर एक पाइप लगा देता हूँ, इसका मतलब है कि इतने एलिमेंट सॉर्ट हो चुके हैं और ये दो बाकी हैं, ठीक है। इसके बाद कौन सा पास आएगा, इसके बाद फोर्थ और फिफ्थ पास आएगा, फोर्थ और फिफ्थ पास आएगा। और यहाँ पर फोर्थ पास के बाद क्या होगा, फोर्थ पास के बाद बारह यहाँ पर आएगा और तेरह यहाँ पर आएगा, ठीक है। और ये एरे जो है यहाँ तक सॉर्ट हो जाएगा। क्या मुझे फिफ्थ पास करने की ज़रूरत है, आप लोग मुझे बताओ यार। एक ही एलिमेंट बचा है, वो तो अपनी जगह पर है ही ना इस एरे में, यानी कि एक ऐसे एरे में जिसमें सिर्फ थर्टीन है, उसमें अगर आपको थर्टीन को सॉर्टेड पोजीशन में लाना है तो आप थर्टीन को हिला तो सकते नहीं, तो यार वो तो सॉर्टेड है ही ना। An array of one element is always sorted, so no need of fifth pass, ठीक है। और ये देखो एरे जो है वो सॉर्ट हो चुका है। क्या ये काम भी करता है, क्या ये काम भी करता है फंक्शन हमारा? देखते हैं हमने कोई गड़बड़ तो नहीं कर दी यहाँ पर। हाँ यार काम तो कर रहा है, टू थ्री फाइव ट्वेल्व और थर्टीन हमारा बिल्कुल फंक्शन काम कर रहा है। तो फर्स्ट पास के बाद, सेकंड पास के बाद, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ पास के बाद, सॉरी फिफ्थ पास नहीं हुआ, फोर्थ पास हुए, एन माइनस वन पासेस रहेंगे। तो यहाँ पर लिख देता हूँ there will be total n minus one passes four in this case, ठीक है, कुछ इस तरह से लिख देता हूँ, five minus one is equal to four in this case.
बहुत ही सीधा सच्चा मासूम सा इम्प्लीमेंटेशन selection sort algorithm का, और मज़ा तो आ ही गया होगा आप लोगों को, नहीं आया तो बताओ, वैसे ऐसी कोई बात ही नहीं है, और आ गया तो बताओ यार, नहीं आया तो बताओ, क्या बोल रहा हूँ मैं, आ गया तो बताओ, मज़ा तो आ ही गया होगा क्योंकि ये एल्गोरिदम ही इतना मज़े देने वाला है। नीचे कमेंट में सब लोग लिखोगे selection sort ने मेरी आत्मा को तृप्त कर दिया, ऐसे कमेंट आने चाहिए, तब आएगा मज़ा, मुझे भी, मेरी भी एनर्जी बढ़ेगी फिर। तो देखो selection sort जो है उसने एक एरे को लिया, एरे का साइज़ लिया, मैंने यहाँ पर दो इंटीजर्स बनाए, एक इंडेक्स ऑफ मिन जो कि, आ, एक एरे में कौन से एलिमेंट की मिनिमम इंडेक्स है उसकी जो इंडेक्स है उसको स्टोर किया, यानी कि एक एरे में जो भी मिनिमम एलिमेंट है उसकी इंडेक्स को इसने स्टोर किया। मैंने क्या किया, मैंने कहा कि i is equal to zero से लेके i is equal to n minus two तक, यानी कि n माइनस वन टाइम्स चलाओ इसको, यानी कि इस केस में इस एरे में ये यहाँ तक इतने एलिमेंट्स के लिए काम करेगा, यानी कि इन इंडिसेस के लिए काम करेगा, जो भी एलिमेंट्स इन इंडिसेस में रहेंगे ज़ीरो वन टू थ्री में, ठीक है। और क्या करेगा ये, जब ये i is equal to zero होगा तब ये क्या करेगा, इस पूरे एरे में से, इस इनफैक्ट पूरे एरे में से मिनिमम एलिमेंट को ज़ीरो पर ले आएगा। फिर उसके बाद सेकंड पास में क्या करेगा, इस पूरे एरे में से मिनिमम एलिमेंट को यहाँ पर ले आएगा i is equal to one पे, ठीक है। तो बेसिकली हम ये कह रहे हैं कि जो भी आई की वैल्यू है वहाँ पर एरे के मिनिमम एलिमेंट को ले आओ जो भी आई से एन तक जा रहा है, ठीक है। समझ रहे हो ना मेरी बात को क्या कह रहा हूँ मैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर हूँ तो मैं इस पोजीशन पर आई की वैल्यू अगर टू है तो मैं चाहूँगा कि इस पोजीशन पर मिनिमम एलिमेंट आ जाए इस एरे में जो मैंने सेलेक्ट किया अभी, ठीक है। तो यहाँ पर जब मैं बात कर रहा था फर्स्ट पास की, तब मैंने कहा कि यार देखो जो मेरा पहला यहाँ पर एलिमेंट है वो मिनिमम हो जाना चाहिए, वहाँ मिनिमम आ जाना चाहिए, तो आफ्टर द फर्स्ट पास मुझे ये मिल गया। फिर उसके बाद मैंने सेकंड पास में कहा कि यार देखो मुझे इस पोजीशन पर जहाँ पर अभी पाँच है वहाँ इस पूरे एरे का मिनिमम चाहिए, तो वो भी आ गया। फिर उसके बाद मैंने कहा कि अब मुझे इस पूरे एरे का जो मिनिमम है वो यहाँ चाहिए इंडेक्स नंबर टू पर, ठीक है, यही था, कुछ नहीं हुआ तो ज़ीरो फाइव हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ज़ीरो फाइव ही रहा यहाँ पर। फिर उसके बाद ट्वेल्व यहाँ आ गया, थर्टीन यहाँ आ गया, इसका मतलब ज़ीरो फाइव हमेशा से अपनी पोजीशन पर सही था, ज़ीरो फाइव यहाँ पर अपनी पोजीशन पर आ गया था, बिल्कुल सही सही अपनी पोजीशन पर ज़ीरो फाइव आ गया था, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ये बहुत सिंपल सा एल्गोरिथम है यार, selection sort बहुत सिंपल है, ठीक है। ये कोड आप लोगों को दे दूंगा तब तो और समझ में आ जाएगा, बट एक बार सब लोग खुद से टाइप ज़रूर करना। और उसी के साथ साथ अगर ये डेटा स्ट्रक्चर्स का कोर्स आपने एक्सेस नहीं किया तो उसको ज़रूर एक्सेस कर लेना, क्योंकि यही वो playlist है यार जिसमें सारे वीडियोस मैंने ऐड कर रखे हैं। और आप लोग अपना इंथुसियाज्म बना के रखो, जितने भी लोगों ने इसको शेयर किया Instagram पे थैंक यू। और अगर आप इंस्टा पे शेयर करते हो तो मुझे टैग करना मत भूलना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना यार। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.